बीस फीट से भी जादा दूरी तक छलांग लगा सकती है जायंट गिलहरी इंद्रधनुशी रंगो वाली गिलहरी को देखकर आप सोच रहे होंगे कि यह विदेशी धर्ती पर ही पाए जाती होंगी लेकिन ऐसा नहीं है यह दक्षन भारत के जंगलों में भी पाए जाती है इसे मालाबार जायंट स्क्विरल या इंडियन जायंट स्क्विरल के नाम से जाना जाता है इसका रंग और खुबसूरती देखकर इसे इंड्रधनुशी गिलहरी भी कहते हैं वैसे इसका बावलोजिकल नाम राटुपा इंडिका है करीज तीन फीट की लंबाई वाली यह गिलहरी 20 फीट से भी ज्यादा दूरी तक चलांग लगाने के लिए जानी जाती है इन गिलहरीों को आप तमिल नादू, करनातक, आंधर प्रदेश और केरल के जंगलों में देख सकते हैं इंड्रधनुशी गिलहरी आमतोर पर सुबा शाम सक्रिय रहती हैं और दिन में सोती है इंड्रधनुशी गिलहरी 36 फीट से उचे पेड़ों पर रहती हैं ताकि वे शिकार होने से बच पाएं भारत के अलावा इंड्रधनुशी गिलहरी थाइलेंड, मलेशिया, सिंगापो, श्रीलंका और इंडोनेशिया में भी मिलती है बतादे की महराष्ट्रा में मालाबार जायंट गिलहरी को राजकिय जीव का दरजा हासल है इस गिलहरी को मराठी भाषा में शेकारू कहते हैं इसके शरीर पर काला, भूरा, पीला, नीला, लाल वा नारंगी समेट परी रंग दिखाए देते हैं इंद्रधनुशी गिलहरी अक्सर एक पेड़ से दूसरे पेड़ के बीच लंबी-लंबी छलांग लगा कर भागती रहती है इंद्रधनुशी गिलहरी पूरी तरह से शाकाहारी होती है पल, पूल, नट्स और पेड़ों की 46 गिलहरी का मुख्य भोजन है हाला कि इन गिलहरीों से कुछ उप्रजातिया शाकाहारी के साथ साथ पीले और चिडियों के अंदे भी खाती है